Students, welcome to my YouTube channel online learning. आज मैं आप लोगों को BSc nursing online counselling form में जो कॉलेज प्रेफरेंस कैसे भरना है वो बताऊंगी इस video में। तो मेरा ये video पूरा लास्ट तक ज़रूर देखते रहें। एक video में मैंने आपको पूरा रजिस्ट्रेशन करने का प्रोसेस पूरा Payment तक बताया था। अब मैं आपको इस video में Payment के आगे क्या फॉर्म भरना है और कॉलेज प्रेफरेंस के बारे में बताऊंगी। देखिए, मैंने आपको पे नाउ पे तक बताया था, जहाँ पे वन थाउजेंड फ़ीस आपको पे करना था। उसके आगे मैं पे नहीं कर सकती क्योंकि मैं फॉर्म नहीं भर रही हूँ, तो मैं यहाँ पे आपको यूज़र गाइड से बता रही हूँ। देखिए, यहाँ पे एक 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 ऑप्शन पहले मैं बता दूँ कि यहाँ पे डैशबोर्ड और Payment दो चीज़ खुलती है, बट यहाँ जब आप Payment करेंगे उसके बाद आपका डैशबोर्ड जो है वो एक्टिव होता है। एक्टिव यानी ये बटन जो है वो क्लोज रहता है, Payment करने के बाद ही ये डैशबोर्ड का पेज खुलेगा। तो जैसे ही आप पे नाउ पे क्लिक करेंगे तो आपका Payment जो है वो सक्सेसफुल हो जाएगा और ऐसे लिख के आएगा, transaction is successfully, go to dashboard. यहाँ पे आप इसे चाहें तो प्रिंट निकाल सकते हैं यहाँ पे जाके। अब, अब आपको डैशबोर्ड में जाना है। जैसे ही आप डैशबोर्ड पे क्लिक करेंगे आपके सामने डैशबोर्ड के नीचे रजिस्ट्रेशन फॉर्म लिख के आएगा। ये एक्टिवेट हो जाएगा आपका रजिस्ट्रेशन ऑप्शन। ये देखिए, आप देख सकते हैं यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फॉर्म लिखा हुआ है इस तरफ पे। यहाँ पे आप देखेंगे कि आपको ये फॉर्म में कुछ भरना होगा, कुछ डिटेल्स जो पूछा गया है, जैसे कि आपका नाम, फिर आपके मदर का नाम, फिर मेल है या फीमेल, फिर सेलेक्ट कॉलेज टाइप, आपको कौन सा कॉलेज चाहिए। आप देखिए, कुछ लोगों ने मुझसे comment में पूछा था बॉयज़ में से कि मैम यहाँ पर प्राइवेट कॉलेज ही आ रहे हैं, गवर्नमेंट कॉलेज क्यों नहीं आ रहे हैं। तो जब आप यहाँ प्रेफरेंस में सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे गर्ल्स के लिए गवर्नमेंट प्लस प्राइवेट कॉलेज दोनों आएगा और बॉयज़ के लिए सिर्फ प्राइवेट आएगा जब आप यहाँ मेल लिख देंगे तो, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज में सिर्फ गर्ल्स ही अप्लाई कर सकती, सिर्फ फीमेल ही अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अब आप यहाँ जाएंगे caste certificate issued by, by Chhattisgarh state, तो येस, अगर आप एस टी एस सी हैं तो, जनरल है तो नो। क्लास में अब P H F F F S है, नहीं है, फिजिकली हैंडीकैप की फ्रीडम फाइटर सैनिक क्लास नहीं है तो नो को क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पे अपना एड्रेस लिखेंगे। माइनॉरिटी हैं, अगर आप क्रिश्चियन वगैरह माइनॉरिटी ग्रुप में आते हैं तो यहाँ पे येस करेंगे इस फॉर्म को खोल के, नहीं तो नो करेंगे। फिर इस तरफ जाएंगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा फादर नेम, जो आपने फॉर्म में ऑनलाइन फॉर्म जब आपने एग्ज़ाम फॉर्म भरा था, आपके जो फादर का नाम है, आपके टेंथ क्लास की मार्कशीट में लिखा है, सेम वैसे लिखेंगे। डेट ऑफ बर्थ भी ऐसे ही फील करेंगे जैसा यहाँ दिखा रहा है। Are you Chhattisgarh domicile, yes, आपको येस पे क्लिक करना है। फिर कैटेगरी, कैटेगरी में जो भी आप होंगे यहाँ से क्लिक करेंगे तो आपको ऑप्शन मिलेगा U R, S T, S C, O B C. फिर सी जी स्टेट परमानेंट का सर्टिफिकेट है, अगर है तो येस, नहीं है तो नो। फिर आर यू, क्या आप वर्तमान में स्वास्थ्य सेवा के चिकित्सा क्षेत्र में कार्यरत हैं, तो नो, क्योंकि आप तो स्टूडेंट हैं, आप अभी जॉब नहीं करते, BSc nursing के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ नो करेंगे। फिर उसके बाद जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे लिखा है fill the detail of class twelfth marks. तो यहाँ पे ऑब्टेन मार्क्स, आपको फिजिक्स में कितने मार्क्स मिले आउट ऑफ हंड्रेड लिखेंगे। फिर केमिस्ट्री में आपको कितने मार्क्स मिले आउट ऑफ हंड्रेड लिखेंगे, और बायोलॉजी में आपको कितने मार्क्स मिले आउट ऑफ हंड्रेड आप लिखेंगे। फिर सब्जेक्ट नेम, सब्जेक्ट नेम जब आप यहाँ ऑप्शन में जाएंगे तो क्लिक करेंगे तो बायोलॉजी सेलेक्ट होगा। फिर twelfth pass in physics, chemistry, bio and English, तो यस, इंग्लिश हिंदी मीडियम वाले भी यस करेंगे क्योंकि आप इंग्लिश पढ़े होते हैं, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे आपको लिखना है कि आपने टोटल मार्क्स कितने पाए हैं ट्वेल्थ में। जैसे कि इसने लिखा three hundred out of five hundred, five hundred आपको भी लिखना है, बाकी जो मार्क्स आपने आपको जितने मिले वो लिखेंगे, और यहाँ परसेंट अपने आप कैलकुलेट होके आ जाएगा ट्वेल्थ का परसेंट। अब, अब आप जब नीचे आएंगे तो अपलोड फोटो, यहाँ पे आपको चूज फाइल करके अपना फ़ोटो अपलोड करना है। सिग्नेचर भी इसी तरीके से करना है। फिर टेंथ की मार्कशीट भी स्कैन करके यहाँ लगानी है, ट्वेल्थ की मार्कशीट भी स्कैन करके यहाँ पे लगाना है, और सीजी डोमिसाइल सर्टिफिकेट जो आपके पास होगा वो भी। अब यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है कि आपको जेपीजी के फॉर्मेट पे लगाना होगा, क्योंकि यहाँ पे पीडीएफ फाइल तो चूज़ नहीं होती है। ओके, तो यहाँ पे मैंने आपको एक वीडियो में बताया हुआ है किस तरीके से आपको अपने डॉक्यूमेंट को स्कैन करके जेपीजी इमेज में सेव करने के बाद यहाँ पे चूज़ फाइल करके अपलोड करना है। जैसे ही आप चूज़ फाइल करके अपलोड करेंगे ये पांच चीज़ों को, यहाँ पे आपका डिस्प्ले होते जाएगा, और इसकी एक कोई साइज़ मेंशन होती है वो आप इंस्ट्रक्शन से देख लेंगे। फिर यहाँ पे एक चेक बॉक्स आएगा, ये देखिए चेक बॉक्स, इसको आप क्लिक करेंगे और फिर आप सबमिट पे दबाएंगे। जैसे ही आप सबमिट पे दबाएंगे, ये देखिए यहाँ पे डेट ऑफ इशू भी लिखना होगा आपको कि कब आपको ये छत्तीसगढ़ डोमिसाइल का सर्टिफिकेट जो है वो इशू हुआ है। ये आप करेंगे और आवेदक द्वारा स्वाक्षर ये टिक करेंगे चेक बॉक्स पे और फिर आप सबमिट पे क्लिक कर देंगे।
जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे आपके सामने ये प्रिंट प्रीव्यू का ऑप्शन होगा। प्रिंट प्रीव्यू ऑप्शन मतलब ये आपको ये बता रहा है आपने जो भी कुछ फॉर्म भरा है पिछले स्टेज में वो आप देख लें कि आपने सही भरा है कि नहीं। अगर आपने सही भरा है तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, चेक बॉक्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ save and next, save and finish पे जाएंगे। सेव एंड फिनिश में जाने के बाद आपका जो ये फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा। उसके बाद, उसके बाद अब आप देखेंगे कि जैसे ही आपने यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फॉर्म को क्लिक किया, भर दिया, वो फिल हो गया, अब वो हट चुका है। अब आपका दूसरा चीज़ एक्टिवेट हो गया, मतलब दूसरी बटन चालू हो चुकी है, वो है चॉइस फिलिंग की। अब, अब यहाँ देखेंगे चॉइस फिलिंग में यहाँ पे जितने मैंने एक, एक वीडियो में आपको लिस्ट बताया था कॉलेजेस का, प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेजेस के, वो लिस्ट यहाँ पर आपको दिखेगी। अब आपको क्या करना है, अगर आप कॉलेज का नाम जानते हैं तो यहाँ पे सिंपली सर्च करेंगे और नहीं जानते हैं तो इस बॉक्स से देखेंगे, ये वाले बॉक्स को ऊपर नीचे कर करके। अब देखिए इसको सेलेक्ट करने का प्रोसेस क्या है। आपको सिंपली अपने माउस का बटन यहाँ पे लेके जाना है, माउस का पॉइंटर, और पॉइंट करने के बाद बस इसको सेलेक्ट करेंगे ऐसे और ऐड बटन को दबाएंगे। जैसे ही ऐड बटन को दबाएंगे यहाँ पे आपका पहला कॉलेज सेलेक्ट हो जाएगा। तो इसी तरीके से आप फिर उसके बाद क्या करेंगे, दूसरा कॉलेज का, दूसरा कॉलेज जो आपको चाहिए उसमें कर्सर रखेंगे, अपने माउस का पॉइंटर रखेंगे, सेलेक्ट करेंगे, ये ब्लू कलर का हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, ऐड दबाना है और वो अपने आप यहाँ पे ऐड हो जाएगा। It means जो आप पहले सेलेक्ट करेंगे वो आपका फर्स्ट कॉलेज रहेगा, जो आप सेकंड में सेलेक्ट करेंगे वो आपका सेकंड कॉलेज रहेगा। अब अगर आपने गलती कर दिया तो आप यहाँ पे अपने माउस का पॉइंटर लेके जाएंगे और रिमूव पे दबाएंगे तो वो ये वाला जो है उठ के इस तरफ आ जाएगा। अप डाउन, अप डाउन आपको करना है तो जिसको अप करना है आप उसे क्लिक करेंगे माउस के पॉइंटर से और अप कर देंगे तो वो सबसे ऊपर में चला जाएगा। ठीक है, अब उसके बाद आपको सब कुछ ये लिस्ट को करने के बाद यहाँ पे अरेंज करने के बाद आपको सेव एंड प्रीव्यू करना है। अगर आप सेव एंड प्रीव्यू करेंगे तो आपका सेव होगा, बट अगर आप सेव एंड प्रीव्यू करना भूल भी जाते हैं तो भी लास्ट में आपका जो फॉर्म है वो आपका ऑटो सेव हो जाएगा। ऑटो सेव आपका अपने आप हो जाएगा। आप अगर जो भी फॉर्म को लिखे होंगे वो फॉर्म, ठीक है। अब आपको इसके बाद क्या करना है, नेक्स्ट स्टेज में नेक्स्ट स्टेज में आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको आपने जो कॉलेज का लिस्ट प्रेफरेंस भरा था वो यहाँ पे आपको दिखने लगेगा सीरियल नंबर वाइज। फर्स्ट में आपने क्या भरा, सेकंड में आपने क्या भरा। फिर, फिर यहाँ पे आपको पूछेगा do you want to lock all choice, तो यहाँ पे आप चेक बॉक्स पे क्लिक करेंगे, ये देखिए, और यहाँ पे इसका पासवर्ड डालेंगे। पासवर्ड आपको याद रखना है आपने क्या यहाँ पे डाला है, क्योंकि पासवर्ड याद रहेगा तभी आप इसे खोल के देख सकते हैं कि आपने कौन सा कॉलेज भरा था, और ये लॉक हो जाएगा। इसे सिर्फ जो आप जिस दिन आप काउंसलिंग के लिए आपको डेट या कॉलेज अलॉट होगी उस दिन ही आपको पता चलेगा। ये जो आपके डिपार्टमेंट वाले होंगे, मेडिकल वाले, वो इसे खोलेंगे। फिर क्या करना है, आपको लॉक एंड फिनिश पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लॉक एंड फिनिश पे क्लिक करेंगे, ये देखिए आपका ये लॉक हो चुका है। अब यहाँ कॉलेज प्रेफरेंस लिस्ट पे जाके आप इसे देख सकते हैं और एडिट भी कर सकते हैं, जब तक ये भी फॉर्म सबमिट फाइनल नहीं हो जाता तब तक। ठीक है, ये देखिए अब इसके बाद आप जाएंगे और यहाँ पे आप देख पाएंगे प्रिंट रजिस्ट्रेशन रिसिप्ट आपको दिख रही होगी। ये देखिए प्रिंट पे जाएंगे आप, तब यहाँ पे देखेंगे प्रिंट दिख रहा है, इस प्रिंट पे जाके क्लिक करेंगे तो आपको ये देखिए अपना फॉर्म पूरा भरा हुआ दिख जाएगा। और यहाँ पे आप क्लिक करेंगे प्रिंट करके तो आपको आपका फॉर्म जो है वो प्रिंट हो जाएगा। ठीक है, बट इसी प्रकार से आपने ये जो कॉलेज प्रेफरेंस लिस्ट में जो लॉक किया था वो आप उसे अनलॉक करके पासवर्ड डाल के अपना प्रेफरेंस देख सकते हैं। तो इसी तरीके से आपको Payment के बाद इस फॉर्म को भरना है। फॉर्म भरने के बाद आपको कॉलेज प्रेफरेंस भरना है। इस फॉर्म को आपको प्रिंट आउट निकाल के रखना है, क्योंकि जब आप काउंसलिंग के लिए जिस दिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे उस दिन आपसे ये मांगा जाएगा, तो ये आप सेव करके रखेंगे और साथ में जो आपने वन थाउजेंड Payment किया था वो भी। ठीक है, तो I hope अब आप लोग को समझ में आया होगा प्रोसेस जो मैंने इस वीडियो में बताया आपको, Payment करने के बाद क्या प्रोसेस है कॉलेज फिल करने का। तो इसी तरीके से जिन्होंने भी अभी तक फॉर्म नहीं फिल किया है आगे का वो ज़रूर करें इस वीडियो को देख के, और अगर कोई भी डाउट हो तो आप comment में मुझसे पूछ सकते हैं। तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल online learning को ज़रूर सब्सक्राइब करें आगे की वीडियो के अपडेट्स के लिए। Thank you so much for watching this video.